नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी बताने वाले हैं महाराजा छत्रसाल बुंदेलखंड विश्वविद्यालय छतरपुर में पोस्ट ग्रेजुएशन प्राइवेट में प्रवेश हेतु ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं। तो सत्र 2021-22 में पोस्ट ग्रेजुएशन यानी M A, M S C, M com first semester में अगर आप प्रवेश लेना चाहते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन आवेदन कहां से और कैसे कर पाएंगे, इसकी पूरी जानकारी यहां पे हम बताने वाले हैं। साथ ही महाराजा छत्रसाल बुंदेलखंड विश्वविद्यालय छतरपुर में आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे आवेदन करना है, यानी नामांकन करना है और फीस पेमेंट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम MP online पोर्टल पर जो है MCBU का पोर्टल ओपन करते हैं। यहाँ पे आपको नीचे लेकर चलते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको इनरोलमेंट फॉर्म प्राइवेट का ऑप्शन आ चुका है और डेट से रिलेटेड जानकारी हम पहले दे चुके हैं कि कहाँ और क्या, किस डेट में आपको क्या करना है। थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन यहाँ भी बताना चाहेंगे पीडीएफ के माध्यम से। प्राइवेट छात्र जो कि पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं वो बिना विलंब शुल्क के साथ M A, M S C, M com के लिए सामान्य शुल्क चौदह सौ पचहत्तर रुपये और इसके साथ साथ दो सौ रुपये आपका नामांकन का चार्ज है। इसमें आपको सोलह सौ पचहत्तर रुपये सात दो दो हज़ार बाईस यानी आज सात दो दो हज़ार बाईस से सत्रह दो दो हज़ार बाईस तक ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको आवेदन कैसे करना है तो हम वापस पोर्टल पर चलते हैं और यहाँ आपको बताना चाहेंगे, जैसे कि हम इस ऑप्शन पर रजिस्ट्रेशन या इनरोलमेंट फॉर्म प्राइवेट स्टूडेंट मई 2021 के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, न्यू स्टूडेंट MCB यूनिवर्सिटी और ऑलरेडी एनरोलमेंट, एनरोलमेंट MCBU यूनिवर्सिटी। यानी आपने अगर पहले ग्रेजुएशन यानी BA, BSc, BCom आदि महाराजा छत्रसाल बुंदेलखंड विश्वविद्यालय छतरपुर से ही किया है तो आपको ये इस ऑलरेडी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यदि आपने पहले कभी भी आ, किसी और यूनिवर्सिटी से अगर ग्रेजुएशन किया है, महाराज छत्रसाल बुंदेलखंड विश्वविद्यालय छतरपुर को छोड़कर किसी अन्य यूनिवर्सिटी से अगर आ, इन आ, अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है तो आपको न्यू स्टूडेंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। हम न्यू स्टूडेंट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। जैसे यहाँ क्लिक करेंगे यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट पूछा जाता है। हम सबसे पहले यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको कॉलेज का नाम पूछा जाएगा, कॉलेज का नाम सेलेक्ट कर देते हैं। इसके बाद प्रोग्राम नेम, प्रोग्राम में आपको M A, M com, M S C क्या करना है तो हम एम ए सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आपको कोर्स और ब्रांच नेम यानी आप किस सब्जेक्ट से पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, जैसे कि ये हिंदी से करना चाहते हैं तो हिंदी सेलेक्ट करेंगे। एडमिशन टाइप प्राइवेट है, मीडियम आप हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम में एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे जो भी सिलेक्ट करना चाहें वो कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट नाम लिखना है। यहाँ पे फर्स्ट नाम आपको जो है कक्षा दसवीं और बारहवीं की जो अंक सूची पर आपका नाम है, पिता का नाम है, वही यहाँ पे टाइप करें। सबसे पहले हम यहाँ पे छात्र का नाम लिखते हैं, यहाँ पे उनकी लास्ट नेम में जाति लिखते हैं। अगर कक्षा दसवीं बारहवीं के हिसाब में आपकी जाति जाति नहीं लिखी है तो यहाँ पे छोड़ देना है। इसके बाद आपका नाम यहाँ पे हिंदी में टाइप करना है।
डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। हम यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर देते हैं। जो भी इनकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है, या डायरेक्ट आप जो है इसे टाइप भी कर सकते हैं। तो जैसे कि इनकी जो डेट है वो हम यहाँ पे टाइप करते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको पूछा जाता है आप मध्य प्रदेश के निवासी हैं, तो यहाँ पे अगर मध्य प्रदेश से रहने वाले हैं तो यस करें, नहीं है तो नो कर दें। हम यस करते हैं। जेंडर में आपसे पूछा जाता है आप महिला हैं या पुरुष हैं, हम पुरुष सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद फादर्स नेम यानी पिताजी का नाम लिखना है, जो कि दसवीं की मार्कशीट के हिसाब से लिखना है। यहाँ पे माता का नाम लिखना है। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है आप विवाहित हैं अविवाहित हैं, तो हम यहाँ पे अनमैरिड सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पे आपको अगर विवाहित हैं तो हस्बैंड का नाम लिखना है या नहीं छोड़ देना है। इसके बाद यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट करना है। कैटेगरी में जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी है सिलेक्ट करें। सब कैटेगरी में आपको यहाँ पे अगर आप विकलांग हैं तो हैंडीकैप्ड सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे ये ऑप्शन हम छोड़ देते हैं, ये कोई ऑप्शन हमारे लिए नहीं है। अगर आप यहाँ पे एलिजिबल हैं तो यहाँ पे फॉर्म टिक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम आगे चलते हैं नेशनलिटी। नेशनलिटी में आपको यहाँ पे इंडियन सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको अपना धर्म बताना है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध जो भी हैं वो यहाँ पे सिलेक्ट करें। हम यहाँ पे हिंदू सिलेक्ट करते हैं। एड्रेस लिखना है। एड्रेस में आपको जो एड्रेस आप यहाँ पे लिखना चाहें, यानी जो आधार कार्ड पे है या जो भी अदर डॉक्यूमेंट्स पे आपका एड्रेस है वो यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं। एड्रेस टाइप करने के बाद आपको अगर परमानेंट एड्रेस आपका और एड्रेस समान है तो यहाँ पे कॉपी के ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। अगर ये दोनों पता आपके अलग-अलग हैं तो अलग-अलग लिखें। इसके बाद यहाँ पे अदर डिटेल, अदर डिटेल में आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है। तो यहाँ पे फ़ोन नंबर आपका जो है एस टी डी कोड है, तो इसे अगर है तो छोड़ लिख दें, यानी अन्यथा इसे छोड़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर जो कि कंपलसरी है और ईमेल आईडी जो भी कंपलसरी है, तो यहाँ पे ये दोनों चीज़ें लिखना है। इसके बाद यहाँ पे आगे चलते हैं, एजुकेशन डिटेल देना है। एजुकेशन डिटेल में यानी आपने इस वर्ष जो इससे पहले आपने आ, कौन सी क्वालिफिकेशन कंप्लीट की है वो यहाँ पे लिखना है। तो आपने अभी पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए आवेदन कर रहे हैं तो आपने ग्रेजुएशन किया होगा, तो यहाँ पे आप ग्रेजुएट सेलेक्ट करेंगे। अगर आप पहले से पोस्ट ग्रेजुएट कर चुके हैं तो पोस्ट ग्रेजुएट भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे ग्रेजुएट सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आपको यूनिवर्सिटी इनसाइड एमपी और यूनिवर्सिटी आउटसाइड एमपी, यानी आप मध्य प्रदेश की अंदर किसी यूनिवर्सिटी से आपने ग्रेजुएशन किया है या मध्य प्रदेश से बाहर की यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है, तो हम यहाँ पे इनसाइड एमपी करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको उस बोर्ड यानी उस यूनिवर्सिटी का नाम यहाँ पे टाइप करना है जिस यूनिवर्सिटी से आपने ग्रेजुएशन किया है, वो लिख देंगे। इसके बाद यहाँ पे पासिंग ईयर लिखेंगे। आप अगर पासिंग ईयर में यहाँ पे 2022 तक का ऑप्शन है, आप 22 भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे परसेंटेज लिखना है, परसेंटेज आपको जितना परसेंटेज है वो यहाँ पे टाइप कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपसे माइग्रेशन का जो है नंबर पूछा जाता है, तो आपके पास अगर माइग्रेशन सर्टिफिकेट का या ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट का नंबर है तो लिखें, अन्यथा इसे आप छोड़ सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आपको रोल नंबर टाइप करना है, पहले जो आप यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे रहे हैं उस ग्रेजुएशन का रोल नंबर यहाँ पे लिखना है। ये जानकारी आपको सही सही लिखना है, अगर इसमें कोई जानकारी में त्रुटि होती है तो फिर आप इसे एडिट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप पूरी इन्फॉर्मेशन भरने के बाद इसे दोबारा चेक करें, इसके बाद ही आवेदन सबमिट करें। यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन में टिक करना है, तो हम proof of date of birth में टिक करेंगे, यानी कक्षा दसवीं की मार्कशीट यहाँ पे मार्कशीट में टिक करेंगे। माइग्रेशन है तो टिक कर दें, नहीं है तो छोड़ दें। गैप सर्टिफिकेट है तो टिक करें, नहीं है तो छोड़ दें। इसके बाद हम दोनों पे टिक करते हैं। यहाँ पे आपको फ़ोटो और सिग्नेचर, फ़ोटो और सिग्नेचर का फॉर्मेट आप जो है यहाँ से देख सकते हैं, यानी आपको ऊपर नीचे फ़ोटो, हम आपको फ़ोटो और सिग्नेचर लगा के बता देते हैं कि किस टाइप से आपको जो है यहाँ पे फ़ोटो सिग्नेचर लगाना है। तो हम वापस चलते हैं अपने पेज पर। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फ़ोटो और सिग्नेचर दोनों साथ-साथ होंगे। इस टाइप से आपको फ़ोटो और सिग्नेचर लगाना है, यानी यहाँ पे आपको फ़ोटो और सिग्नेचर जो है इस टाइप से होंगे। और यहाँ पे हम क्रॉप कर देते हैं। जैसे ही क्रॉप करेंगे आपके जो फ़ोटो सिग्नेचर यहाँ पे आ चुके हैं। डिक्लेरेशन के फॉर्म ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, सबमिट बटन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पे फीस पेमेंट करना है। फीस पेमेंट आप net banking, debit card, credit card, MP online kiosk के माध्यम से कर सकते हैं। जैसे ही आप फीस पेमेंट करते हैं आपको अस्थायी इनरोलमेंट नंबर जनरेट हो जाता है। आपको अस्थायी इनरोलमेंट नंबर जनरेट होता है, उसे आपको प्रिंट करना है स्लिप को, क्योंकि ये कॉलेज में जमा होगा। और उस I S अस्थायी इनरोलमेंट नंबर को कॉपी करना है या लिख लेना है। और वापस हम चलते हैं अब दूसरे पेज पर। यहाँ पे आपको एग्ज़ाम फॉर्म भी भरना है। एग्ज़ाम फॉर्म भरने के लिए हम नीचे चलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्जामिनेशन एप्लीकेशन का ऑप्शन है। तो यहाँ पे examination form first, third, fifth, seventh, ninth का ऑप्शन है। आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको इनरोलमेंट नंबर, वो अस्थायी इनरोलमेंट नंबर आप यहाँ पे डालेंगे, पेस्ट करेंगे या फिर लिख देंगे। यहाँ पे आपको सेशन सेलेक्ट करना है दिसंबर 2021, यानी आप पोस्ट ग्रेजुएशन दिसंबर 2021 का आवेदन कर रहे हैं। इसका कैसे पता चलेगा, तो यहाँ पे आपको जो है सत्र आप देख सकते हैं, यहाँ पे सत्र लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे इस हिसाब से आपको आवेदन करना है। सबसे पहले यहाँ पे आप तो यहाँ पे अभी दिसंबर, दिसंबर 21, जून, जून 21 और मार्च 2022 का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आपका मई 2021 का ऑप्शन होना चाहिए। तो आप यहाँ पे अभी आवेदन इसमें से खोल के देख सकते हैं, यानी दिसंबर 21 या जून 21 में अगर आपका आवेदन खुल जाता है तो ठीक है, अन्यथा आप एक दिन का वेट करें। यहाँ पे बहुत जल्द मई 2021 का ऑप्शन आएगा। मई 2021 के ऑप्शन को आपको सर्च करना है और फीस पेमेंट करना है। या फिर यहाँ पे अगर ऑप्शन खुल जाता है तो ठीक है, नहीं खुलता है तो यहाँ पे आपको रुकना है, क्योंकि आज ही साइट ओपन हुई है तो यहाँ पे अभी ऑप्शन नहीं आ रहा है। हो सकता है यहीं पे एग्ज़ाम फॉर्म का ऑप्शन दे दें इसी पोर्टल पे। तो यहाँ पे अगर एग्ज़ाम फॉर्म मई 2021 का ऑप्शन देते हैं तो आप उस पर जाकर डायरेक्ट फ़ीस पेमेंट कर सकते हैं, फिर आपको केवल फ़ीस ही पेमेंट करना है। और इसके अलावा और भी जानकारी आती है तो वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। अधिक जानकारी के लिए कमेंट कर सकते हैं, कमेंट के माध्यम से हेल्प करने का पूरा प्रयास करेंगे। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।